वेलकम फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कैसे हम Python Programming के अंदर स्वैपिंग को यहाँ पे परफॉर्म करते हैं। तो अगर दो वैल्यूज़ या दो डेटा को हमने स्वैप यहाँ पे करना है पाइथन के अंदर, तो यहाँ पे वेरियस मेथड्स हैं, तो सभी मेथड्स को हम यहाँ पे देखने वाले हैं, यानी कि कौन-कौन से तरीके हैं जिनकी मदद से हम यहाँ पे स्वैपिंग करते हैं। तो पहले इसका लॉजिक हम यहाँ पे देखेंगे, देन इसका प्रोग्राम भी हम क्रिएट करेंगे। तो हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं, सिंपली समझेंगे हम स्वैपिंग को। तो स्वैपिंग में देखिए, यानी कि एक वैल्यू को दूसरी वैल्यू में चेंज करना या एक वेरिएबल की वैल्यू को दूसरे वेरिएबल में चेंज करना। तो मान लीजिए हमारे पास दो यहाँ पे वैल्यूज़ हैं, ए इक्वल्स टू आपका फाइव है एंड बी इक्वल्स टू आपका एट है। तो यहाँ पे सबसे पहले तो हम यहाँ पे स्वैपिंग करेंगे आपका थर्ड वेरिएबल की मदद से, यानी कि अगर हमको तीसरा वेरिएबल यहाँ पे लेना हो तो इसके लिए सिंपल सा हम यहाँ पे लॉजिक क्रिएट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये हमारी स्टार्टिंग यहाँ पे वैल्यू है, तो इसमें हम एक काम कर सकते हैं, आप इसको ऐसे समझिए जैसे आपका ए जो है इसके अंदर आपका ऑलरेडी फाइव है, यानी कि ए नाम का वेरिएबल है जिसमें अभी हमने स्टोर किया है फाइव को, एंड ऐसे ही हमारा बी नाम का यहाँ पे वेरिएबल है जिसमें हमने स्टोर किया है एट को। तो यहाँ पे हम एक काम करेंगे कि हम यहाँ पे एक अलग से वेरिएबल लेंगे सी नाम से, एंड सबसे पहले जो ए की वैल्यू है इसको हम ए में, सी में असाइन करेंगे, यानी कि जो फाइव है उसको हम सी में असाइन करेंगे। तो यहाँ पे जो ए है इसमें अभी भी जो है फाइव है, ये आपका डिलीट नहीं होता है, केवल वैल्यू कॉपी होती है। एंड देन अगले स्टेप में हमारा जो एट है इसको हम आपका ए नाम के वेरिएबल में स्वैप करेंगे, यानी कि इसको हम इसमें असाइन करेंगे, यानी कि बी की वैल्यू हम ए में यहाँ पे डालने वाले हैं। तो यहाँ पे अब आपका आ जाएगा एट, तो ए की जो वैल्यू है वो तो स्वैप हो गई बी के साथ। अब जो सी में है उसको हम यहाँ पे स्टोर कर लेंगे आपका बी के अंदर, यानी कि यहाँ पे अब आपका आ जाएगा फाइव। तो ये हमारा पहला मेथड है स्वैपिंग का। आई होप आपको ये समझ में आया होगा, सिंपल सा है, तीसरा वेरिएबल लेके हम यहाँ पे करेंगे। और दूसरा यहाँ पे जो मेथड है वो है आपका ऑपरेटर की मदद से, यानी कि यहाँ पे हम अर्थमेटिक या मैथमेटिकल ऑपरेटर का यूज़ करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे ए की जो वैल्यू है इसको हम यहाँ पे ऐड करके दोनों ही वैल्यू को हम यहाँ पे ए में असाइन करेंगे, यानी कि ए में हमारे पास है फाइव एंड बी में हमारे पास यहाँ पे है एट, तो दोनों को हमने यहाँ पे ऐड करके ए में यहाँ पे असाइन कर दिया। तो इसकी मदद से यहाँ पे क्या होगा, ए में जो एक्चुअल एग्जैक्ट यहाँ पे वैल्यू आएगी वो आएगी आपका सिंपली थर्टीन एंड बी जो वैल्यू है वो अभी भी आपकी एट है। तो नेक्स्ट स्टेप में हम करने वाले हैं ओवरऑल वैल्यू, यानी कि ए से हम माइनस करेंगे बी को, तो ए माइनस बी यानी कि थर्टीन माइनस एट आपका होता है फाइव, और फाइव को हमने असाइन करना है आपका बी के अंदर, यानी कि हमने चेंज करना है। तो अब यहाँ पे देखिए सेकेंड स्टेप के बाद आपका जो ए है इसमें तो आपका अभी भी थर्टीन है, लेकिन बी में आपका आ गया है फाइव। एंड नेक्स्ट स्टेप में हम यहाँ पे अगेन ए माइनस बी यहाँ पे करने वाले हैं। तो अगर आप a माइनस बी को यहाँ पे देखेंगे तो थर्टीन माइनस फाइव आपका होता है एट, और एट को हमने असाइन करना है ए में। तो ये तीन स्टेप में हमारा काम यहाँ पे होता है और ए में आपको यहाँ पे मिलने वाला है सिंपली जो हमारी वैल्यू है यानी कि आपको मिलेगा 8 और बी में हम ऑलरेडी यहाँ पे बना चुके हैं 5। तो आप देखेंगे कि अर्थमेटिक या मैथमेटिकल ऑपरेटर से भी हमने यहाँ पे स्वैपिंग करी, थर्ड वेरिएबल का भी हमने यूज़ किया। और पाइथन जो है ये काफ़ी सिंपल लैंग्वेज है, तो यहाँ पे हम सिंपली लिख सकते हैं अगर हमारे पास ए इक्वल्स टू फाइव है, बी इक्वल्स टू एट है, तो हम यहाँ पे अगर a comma b equals to b comma a लिखते हैं तो इससे भी हमारी सिंपली जो है स्वैपिंग हो जाती है। तो तीन मेथड हमने यहाँ पे देखे, तो तीनों का ही अब हम यहाँ पे प्रैक्टिकली प्रोग्राम क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखेंगे थर्ड वेरिएबल की मदद से। तो अगर हम यही एग्जांपल लें, आप चाहे तो इस वैल्यू को यूज़र से भी यहाँ पे रीड करवा सकते हैं। तो A equals to five and B equals to eight and then हम यहाँ पे इनको प्रिंट कर देते हैं जो ए और बी की यहाँ पे वैल्यूज़ हैं, यानी कि बिफोर स्वैपिंग एंड स्वैपिंग के बाद हम यहाँ पे एक वेरिएबल लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने आर नाम से एक वेरिएबल लिया एंड इसमें मैं डाल देता हूँ ए की वैल्यू। देन ए में हमने असाइन करी थी बी की वैल्यू एंड बी में हमने फाइनली असाइन करनी थी जो थर्ड वेरिएबल है यानी कि आर जो हमारा है। तो इसको हम प्रिंट करके अब यहाँ पे देखते हैं ए कॉमा बी। तो देखिए ए कॉमा बी स्टार्टिंग में आपका है five and eight and after swapping it will become eight and five. तो देखिए सिंपल सा है फाइव एंड एट जो कि अब बन गया है एट एंड फाइव। तो ये हमारा पहला मेथड था। तो सेकेंड मेथड में जो हमारा ऑपरेटर्स हम यूज़ कर रहे थे, तो ए इक्वल्स टू आपका a plus b and then हम यहाँ पे लिखने वाले हैं आपका बी में हमने असाइन किया था ए माइनस बी को एंड देन ए में हमने अगेन असाइन किया था ए माइनस बी को। तो इस मेथड से अर्थमेटिक ऑपरेटर की मदद से या मैथमेटिकल ऑपरेटर की मदद से इससे भी हमारी स्वैपिंग होगी। तो देखिए five eight and eight five and finally जो हमारा सिंपल पाइथन के अंदर हम करते हैं जो कि है आपका a comma b equals to b comma a, तो इससे भी हमारी स्वैपिंग जो है वो हो जाएगी। तो देखिए सिंपल सा है फाइव एट एंड एट फाइव। तो आई होप आपको स्वैपिंग यहाँ पे समझ में आई होगी। इसका हम आगे आने वाले प्रोग्राम्स में यूज़ करेंगे जहाँ पे हम बेसिकली आपका सॉर्टिंग करते हैं तो वहाँ पे आपका जो मेन है जो हमारा यहाँ पे कॉन्सेप्ट है वो यूज़ होता है। तो आई होप आपको तीनों ही मेथड से यहाँ पे स्वैपिंग करना आ गया होगा।